हेलो फ्रेंट, स्वागता है आप सभी का एक्साम पाथ फाइंडर में आज की इस वीडियो में हम एक और वेकेंसी से रिलेटड बात करने वाले हैं जिसमें Ministry of Power ने जो Member Hydro और Chief Engineer की पोस्स निकाली है Deputation के माधियम से, इसके बारे में हम चानेंगे इन दो पोस्स के लिए जो Upper Age Limit रखी गई है, वह 50 ADS की रखी गई है इसके आवेदन आपको Offline माधियम से बरना होगा यानि Candidate को Official Notification डाउनलोड करके उसे भरकर पूरा और सारी जरूरी दस्तवेजों के साथ इस दिये गए पते पे भेजना होगा इस आवेदन प्रक्रिया के लिए जो स्टार्टिंग डेट है वह 17.07.2021 है वही इसको 30.08.2021 तक भरा जा सकता है Official Notification Candidate Official website यानि POWERMIN.NIC.IN पर जाके भर सकता है Official Notification आपकी convenience के लिए हमने अपने Official website यानि Alert.Exam Pathfinder पर भी प्राइट कर रखी है जैसा कि आप देख सकते हैं Official Notification में पोस्ट के लिए जो qualification मांगी गई है और क्या उसका grade पे रहेगा, experience क्या मांगा गया है यह सारा कुछ इस Official Notification में आप देखेंगे क्या duty रहेंगी Member Hydro की और इसके साथ जो performa है जो जैसा हमने आपको बताया जो आपको form fill करना होगा वह कुछ इस प्रकार दिखेगा इस यह दो पार्ट का performa है जिसे candidate को fill करके यह part 2 भरना होगा इसको पूरा fill करके और दिये गए पते पे by mail पोस्ट करना होगा इसके साथ friends आप हमारे community forum का use कर सकते हैं अगर आप इस post के लिए interested हैं और इससे related कोई discussions या doubts अपने clear करना चाहते हैं तो community forum यानी community.exampathfinder.com पे आके आप इस dialogue box में अपने questions या queries बूच सकते हैं इस वीडियो में इतना ही friends अगर आपको हमारा काम अच्छा लगता है तो प्लीज हमारी वीडियो को like करिए, share करिए और हमारे चैनल को subscribe करिए आप हमारे alert services को भी इस button के तुरू subscribe कर सकते हैं जिसमें इस event से related अगर कोई नई announcement होती है तो वह आपको पहुचा दी जाएगी आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद